Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 30 अक्टूबर 2020 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के एडिटोरियल पेज और आइडिया पेज से कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो आज अपन डिस्कस करेंगे। सबसे पहला आर्टिकल है लास्ट चाइल्ड मैटर्स। ये बहुत ही अच्छा आर्टिकल है। असर रिपोर्ट आई है जिसमें उन्होंने फ़ोन कॉल्स किए हैं और ये पता किया है कि लॉकडाउन के टाइम पे बच्चों की एजुकेशन कैसी रही। तो इस रिपोर्ट में थोड़ा सा कंसर्निंग इशू निकल के आ रहा है, वो हम जानने की कोशिश करेंगे कि वाकई में किस तरीके से हमारा एजुकेशन सिस्टम है वो अभी भी डिवाइडेड है, हैव्स एंड हैव्स not. ठीक है, उसके बेसिस पे ये आर्टिकल देखेंगे अपन। दूसरा ये आर्टिकल है ट्रस्ट इन डेटा। अभी फ़िलहाल आपको पता है कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड जो केसेस हैं वो जो डेटा आप देख रहे हो कि कहाँ 74,000, 78,000 लगभग पहुँच गया था पर डे, वो अभी डिक्लाइन करके लगभग 34,000, 32,000 के लगभग आ रहा है। तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ कंसर्न्स आ रहे हैं कि प्रीवियसली भी जो स्टेट गवर्नमेंट्स थी उन्होंने अपने डेटा को जब डिक्लेयर किया तो उनका जब आईसीएमआर के साथ में इंटरफेस किया गया तो पता पड़ा कि डेटा में बहुत सारी डिस्क्रिपेंसीज देखी गई थी, इन्हीं मतलब मैच नहीं हो पा रहा था। तो इसको भी आर्टिकल को देखेंगे कि अभी क्या कंसर्न्स हो सकते हैं, राइट। ये वाला आर्टिकल है that is about American election, जो अपने काम के नहीं है। ये आर्टिकल मैं आपको यहीं बता देता हूँ, फार्म बिल से रिलेटेड ये बार बार बहुत बार आ चुके हैं ये फार्म बिल से रिलेटेड, बट एक दो पॉइंट्स है जो हो सकता है रिवाइज हो और अपने ऐड ऑन कर सकें अपन। जैसे कि एक तो एमएसपी को लेकर के बहुत एक कंफ्यूजन क्रिएट किया जा रहा है। तो राइटर एक ही चीज़ बोल रहे हैं कि भाई एमएसपी को आप फार्म बिल से एसोसिएट मत करो, क्योंकि फार्म बिल्स का एमएसपी से लेना देना कुछ नहीं है। पहली बात तो ये बोली जाती है। दूसरी बात ये बोली जा रही है कि कंफ्यूजन इसलिए हो रहा है कि जो प्रो गवर्नमेंट है या सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से जो बोलना चाह रहे हैं वो रिपीटेडली एक चीज़ और बोल रहे हैं। इन बिल्स को जब इन बिल्स की वकालत कर रहे हैं तो दूसरी तरफ ये भी बोल रहे हैं कि एमएसपी अब इररिलेवेंट हो गई है, कि कोई ज़माना था जब हमारे यहाँ फूड सिक्योरिटी देनी थी, फार्मर्स की वेलफेयर को इंश्योर करना था, अब तो ग्रीन रेवोल्यूशन आ चुका है, बहुत सारे रेवोल्यूशन चल रहे हैं ऑलरेडी। तो आप देख सकते हो कि प्रोडक्शन बहुत हाई स्केल पे हो रहा है। तो राइटर एक ही चीज़ बोल रहे हैं कि आप एमएसपी को इसके साथ एसोसिएट कर रहे हो ना, इसलिए कहीं ना कहीं फार्मर्स के लिए कंसर्निंग फैक्टर बन जाता है, कहीं ये फार्म बिल एमएसपी को लेकर के तो नहीं आए। ठीक है, तो वहाँ पर पॉइंट ये आ जाता है कि एमएसपी आज भी क्यों रेलेवेंट है। तो राइटर एक चीज़ बोलते हैं, बोले वीट और पैडी के लिए मेनली एमएसपी का यूज़ किया जाता है। वैसे तो 24 क्रॉपिंग पैटर्न क्रॉप्स के लिए आता है एमएसपी डिक्लेरेशन, बट मेन जो फ़ायदा होता है वो वीट एंड पैडी के लिए होता है। ओके, बट आप ओवरऑल प्रोडक्शन भी देखोगे ना तो 35% से ज़्यादा प्रोडक्शन तो वीट एंड पैडी का होता है। तो उस केस में आप देख सकते हो कि एमएसपी अगर डिक्लेयर कर दे गवर्नमेंट तो उससे क्या होगा, ये 35% का जो जो फार्मर्स का शेयर है वो तो कम से कम बेनिफिट उठा पाएंगे ना एमएसपी का। एक तो ये बात बोलना चाह रहे हैं राइटर कि एमएसपी को आप इररिलेवेंट इररिलेवेंट करके मत प्रोनाउंशिएट करो, एमएसपी अभी भी रेलेवेंट है, क्योंकि तैंतीस सॉरी पैंतीस परसेंट तक अगर हमारे जितना प्रोडक्शन होता है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, उसका अगर एमएसपी के बेसिस पे उनको बेनिफिट पहुंचता है तो उसमें घाटा क्या है, आप उसको अपहेल्ड करो। दूसरा राइटर ये बताते हैं एमएसपी के बेसिस पे ही कि 2004 से 2012 तक का अगर हम टाइम फ्रेम उठाएं तो वहाँ पर आप देखोगे कि कमोडिटीज़ की प्राइस जो है वो हाई थी, हाई कमोडिटी प्राइस थी। तो उसी चीज़ को आप आगे बढ़ाओ तो हाई कमोडिटी प्राइस तो गवर्नमेंट भी प्रोक्योर करती है, तो एमएसपी बेसिस पे ही तो प्रोक्योर करता है ना एफसीआई। ओके, तो उस केस में क्या हो जाता है कि ज़्यादा फिर प्रोक्योरमेंट होता है तो पैसा और ज़्यादा आता है फार्मर्स को, तो बेनिफिट हुआ कि नहीं एमएसपी का इनडायरेक्टली। फिर बात करते हैं कि जब फार्मर्स को अच्छा खासा पैसा मिलेगा उनके एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का, तो उसका बेनिफिट डेफिनेटली रूरल पुअर्टी के एलिविएशन में भी होगा, मतलब गाँव की जो गरीबी है वो भी घटेगी। तो ऐसे करके एमएसपी अपने आप में अभी भी रेलेवेंट है, क्योंकि हमारे गरीबी अभी बढ़ रही है और रही सही में कोविड नाइन्टीन के बाद में आपको पता है पुअर्टी और ज़्यादा बढ़ी है, ठीक है, लोगों की लाइफस्टाइल बहुत डिक्लाइन कर चुकी है। इसके अलावा आप देखोगे एक पॉइंट ये आता है रिपीटेडली, जो प्रीवियस आर्टिकल्स हमने डिस्कस किए जिनमें फार्म बिल से रिलेटेड जो बातें चल रही थी, उसमें ये कि सब्सिडी का क्या रोल रहता है। तो देखो जी, बात ऐसी है राइटर के अकॉर्डिंग कि रे, जो रेन फेड एरियाज है ना, जहाँ पे इरिगेशन फैसिलिटीज़ प्रॉपर नहीं है, तो देखो वहाँ पर अगर स्मॉल फार्मर, मार्जिनल फार्मर्स हैं तो वो लोग वायबल नहीं समझते फिर इस चीज़ को कि आप अनसब्सिडाइज्ड अगर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करते हो या फर्टिलाइजर्स उनको अवेल कराते हो, क्योंकि उनका स्केल ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो उनको तो आप इलेक्ट्रिसिटी एटलीस्ट सब्सिडाइज्ड वे में दो। हाँ, वही बात आ जाती है कि जो बड़े फार्मर्स हैं आप उनको थोड़ा डिस्क्रिमिनेट कर सकते हो उनको देने से, बट वही चीज़ है, उसके लिए आपको डेटा प्रॉपर चाहिए, उसके ऊपर आप वर्कआउट करो। पर बात यह आ जाती है कि आप सभी को एक ही लकड़ी से आंको तो वो चीज़ ठीक नहीं रहती। तो इलेक्ट्रिसिटी सब्सिडी हो चाहे फर्टिलाइज़र सब्सिडी हो, ये कहीं ना कहीं आप देख सकते हो अभी भी छोटे और मंझले जो किसान हैं उनके लिए अभी भी रेलेवेंट है। फिर बात आ जाती है कि एक्ट्स जो है ना, बाद में लास्ट में राइटर एक ही चीज़ बोलते हैं, एक्ट्स जो आए हैं अभी तीन फार्म बिल एक्ट आए हैं, उनका एमएसपी से कोई लेना देना नहीं है, उनको प्लीज़ आप एसोसिएट मत करो, नहीं तो एक कन्फ्यूज़न ही क्रिएट हो रहा है और उसी का शिकार कहीं ना कहीं फार्मर्स होते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, फिर बात करते हैं आइडिया पेज पे कौन सा आर्टिकल्स देखेंगे। ये लॉस्ट इन पेरिस, इसमें भी मैं आपको बता देता हूँ यहीं पे समरी, क्योंकि इस आर्टिकल में ये वाला जो कॉलम है ना ये इंपॉर्टेंट है और दूसरे वाला कॉलम यहाँ तक, बाकी आगे तो कुछ ज़्यादा काम का कंटेंट है नहीं। इसमें बोला क्या जा रहा है, जैसे कि आपको पता है फ्रांस में हुआ क्या है, कि एक टीचर, उन्होंने प्रॉफिट मोहम्मद के कार्टून्स दिखाए क्लासरूम में। तो वहाँ पर एक क्लासरूम में एक स्टूडेंट भी बैठा था जो कि चेचन्या के माइग्रेंट्स, माइग्रेंट फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है। चेचन्या जो कि यूएसएसआर के टाइम पे बहुत ही ज़बरदस्त हाईलाइटेड था, नाइनटीन नाइन्टीज़ में चेचन्या में रिबेल भी हुए थे, वो मुस्लिम डोमिनेटेड रीजन है, ओके। तो फिर उसके बाद में वो जो लोग थे वो माइग्रेट करके यूरोपियन कंट्रीज़ में भी आ गए थे। अब यूरोपियन कंट्रीज़ में फ्रांस में भी आके सेटल हो गए। अब आपको एक चीज़ मैंने कल बताई थी कि किस तरीके से फ्रेंच, परसों बताई थी मैंने एक्सप्लेन के पेज में कि किस तरीके से हमारा सेक्युलरिज्म, इंडिया का सेक्युलरिज्म और वेस्टर्न सेक्युलरिज्म डिफरेंट, डिफरेंट है। तो वहाँ पर क्या है, स्टेट जो है वो एक रिलीजन को भी प्राइवेट एक अफेयर की तरह ट्रीट करेगा, पब्लिक अफेयर की तरह ट्रीट नहीं करता। जैसे आप एक इंडिविजुअल हो तो आपको लॉ के सामने उतना ही ट्रीटमेंट मिलेगा जितना दूसरे इंडिविजुअल को मिल रहा है। तो एग्जैक्टली वैसे ही रिलीजन को भी ट्रीट किया जाता है वेस्टर्न कंट्रीज के सेक्युलरिज्म मॉडल के अंडर में, राइट। तो टीचर ने वहाँ पर अपनी एक जो हम फ्रीडम जिसकी बात करते हैं, हमारे खुद के कॉन्स्टिट्यूशन में है ये चीज़ कि right to freedom, right to freedom to speech and expression, ठीक है। तो उसमें आप देखोगे तो उस केस में वो का वो फ्रीडम दिया हुआ है कहाँ पे, फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन में। तो टीचर ने वो ही फ्रीडम को मतलब यूज़ करते हुए प्रॉफिट मोहम्मद के कार्टून दिखाए और उन्होंने ये बताया कि किस तरीके से लाइफ को, मतलब बताना जो भी चाह रहे थे उन्होंने प्रॉफिट मोहम्मद के कार्टून यूज़ किए। बट वहाँ पर वो क्लासरूम में जो स्टूडेंट अवेलेबल था, प्रेजेंट था, जो कि चेचन्या कम्युनिटी से था, तो उस बंदे ने फिर बाद में उस टीचर को मार दिया, उसका गला काट दिया टीचर का। तो आप देख सकते हो इस केस में कि किस तरीके से आज हम कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस की बात करते हैं, जहां पर हम कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस में सबसे important right of freedom of speech and expression की बात करते हैं, उसको हम राइट टू रिलीजन या राइट टू सेक्रेडनेस उस बेसिस पे देखें तो दोनों के बीच में ये कॉन्फ्लिक्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो राइटर एक ही चीज़ बोलते हैं बार बार कि दो आइडियाज़ जब होते हैं ना, आइडियाज़ के बीच में कॉन्फ्लिक्ट और दो आइडियाज़, उनको हम कभी ख़त्म नहीं कर सकते। देखो बॉडीज़ तो हो गई, टीचर को तो उसने मार दिया और फिर पुलिस ने फिर बाद में अपनी ड्यूटी पूरी करते हुए उसको शूट कर दिया, तो ऐसे करके वो बॉडीज़ तो ख़त्म हो गई, बट आइडियाज़ जो हैं वो तो आगे बढ़ते जा रहे हैं ना। उसका रेपरकशन क्या आ रहा है इंटरनेशनल लेवल पे आप देख रहे हो, पाकिस्तान, टर्की और दूसरे जो कंट्रीज़ जहाँ पे इस्लामिज़्म को फॉलो किया जाता है या इस्लामिज़्म कहीं ना कहीं उनका नेशनल रिलीजन है, तो उन लोगों ने डिक्लेयर कर दिया कि बोले हम फ्रांस से आने वाले गुड्स पे बैन लगाते हैं। अब इस तरीके से आप आइडियोलॉजिकल इश्यूज़ को कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज़ के साथ में कॉन्फ्लिक्ट में लाओगे और उसके बेसिस पे आप ऐसे इंटरनेशनल पीस को अगर आप पॉलिटिसाइज करोगे इंटरनेशनल इश्यूज़ को और उनका गलत तरीके से अपने नरेटिव क्रिएट करोगे तो वो देखो हार्मफुल तो है ही इंटरनेशनली। दूसरी चीज़ यहाँ पर राइटर बिल्कुल एक चीज़ क्लियर बोल रहे हैं कि यहाँ पर अगर जो पाकिस्तान और टर्की जैसे कंट्रीज़ या फिर अदर जो इस्लामिक कंट्रीज़ हैं जिन्होंने बॉयकॉट किया है फ्रेंच गुड्स को, तो उनसे एक चीज़ तो क्लियर आ रही है कि वो बिल्कुल जो डिसेंट के लिए या फिर किसी को भी फ्रीडम ये दी जाए कि आप अपनी इच्छाएं जाहिर कर सकते हो, बोल सकते हो, स्पीच कर सकते हो या फिर एक्सप्रेस कर सकते हो अपनी खुद की फीलिंग्स को, तो उन चीज़ों को वहाँ पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया जाता। कहने का मतलब जहाँ पर हम डेमोक्रेटिक राइट्स की बात करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स की बात करते हैं, वो राइट्स पाकिस्तान और टर्की जैसे कंट्रीज़ में प्रेवलेंट नहीं है। समझ गए? तो ये चीज़ें बताई जा रही है कि बॉडीज़ तो चलो ठीक है, मॉर्टल है, आप मार दो उनको, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आइडियाज़ तो इमॉर्टल है ना। अब उसकी वजह से एक गैप फिर से क्रिएट होगा एक सोसाइटी में। कुछ इस्लामिक जो लोग हैं वो ज़्यादा मतलब इस सिचुएशन का फ़ायदा उठाएंगे, तो कुछ लोग कहीं ना कहीं रिसीड भी करेंगे। तो ये कहीं ना कहीं आइडियाज़ कंटिन्यू चलते रहते हैं। तो पॉइंट यहाँ पे ये निकल के आ रहा है कि आज हम डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स में रहते हैं, जहाँ पर हम एक तरीके से फ्रीडम को ज़्यादा एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं, उनको दबाओ मत प्लीज़ आप, ठीक है। ये आर्टिकल काम का नहीं है, आप देख सकते हो, फेमिनिस्ट को थोड़ा सा फेमिनिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से है, देखना चाहो तो आप देख लेना। बाकी पॉलिटिक्स के पॉइंट्स उठा उठा करके सब्सटैंशिएट किया जा रहा है कि जैसे कि अरुणा आसफ अली थी, तो इंडिया में उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल किया था, रोल प्ले किया था इस टाइम पे जब ये हम फ्रीडम स्ट्रगल में चल रहे थे। तो उनका एक इंटरव्यू राइटर के साथ में था, बातचीत हुई थी इनकी, तो उनका इनका कहना है कि उनका एक डिक्लेरेशन था कि मैंने पॉलिटिक्स में इसीलिए पार्टिसिपेट किया है, मेरा पार्टिसिपेशन जो था वो मेरे पिताजी और मेरे भाई को देख करके था। तो कहने का मतलब पेट्रियार्किया का इन्फ्लुएंस था। दूसरी तरफ जो जैकिंडा है या फिर जैसिंडा है, एग्जैक्टली मुझे पता नहीं है नाम कैसे बोलोगे आप, जैकिंडा I guess, ये अभी जो न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर बनी है, तो उनका एक अलग ही वे रहा है। उनके मेंटर जो रही हैं वो फीमेल ही रही हैं, उनके मेंटर कोई मेल नहीं रहे, मतलब पेट्रियार्की इतना कोई लोड नहीं बनी है। बाकी थ्रू आउट वर्ल्ड आप डिफरेंट डिफरेंट जो भी लीडर्स बने हैं तो उनमें भी कहीं ना कहीं आपको मेल का डोमिनेंस दिखाई देता है। अब जैसे आप देखते हो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की आप बात करते हो, जिसमें 33% आप रिजर्वेशन दिलाते हो कि वुमेन के लिए सीट्स रिजर्व रहेगी, बट रियलिटी क्या होती है कि जो वुमेन इलेक्ट होकर के आती है एज अ लीडर, उनके पीछे उनकी फैमिली में उसके हस्बैंड, उसके फादर या फिर उसका ब्रदर, वो लोग पॉलिटिकल पावर को यूज़ करते हुए दिखाई देते हैं। हमारे इंडिया की बात हो रही है। तो कहने का मतलब जो न्यूजीलैंड में अभी रिसेंट इलेक्शन हुए हैं उनसे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है और उन्हीं चीज़ों को फिर सब्सटैंशिएट कर रहे हैं अलग अलग आर्ग्यूमेंट्स से, जिसमें पॉलिटिक्स भी कुछ ज़्यादा सेंस आ रहा है। तो एक बार आप देख सकते हो, बाकी मुझे कुछ काम का लगा नहीं। फिर ये आर्टिकल है कॉट आउट बाय स्पिन। आपको पता है मुथैया मुरलीधरन पे अभी मूवी बनने वाली है, मूवी तो क्या बनने वाली है, मूवी बनने वाली थी साउथ में, तमिल में, बट तमिल सिनेमा में अभी जो तमिल नेशनलिस्ट जो हैं वो ये चाहते हैं कि कैसे भी करके श्रीलंका से हम बॉयकॉट करें, श्रीलंका के अंदर इंस्टेबिलिटी लेकर के आए। क्योंकि आपको पता है लिट्टे मूवमेंट आया था एक तरीके से पूरे प्रभाकरन की लीडरशिप में, वो 2009 में प्रभाकरन प्रभाकरन की डेथ हो गई थी 2005 के लगभग, और वो फिर बाद में श्रीलंकन गवर्नमेंट ने सिविल वॉर के बेसिस पे इस लिट्टे मूवमेंट को पूरा कोलैप्स कर दिया। तो कहने का मतलब तमिल माइनॉरिटीज़ को बिल्कुल सप्रेस कर दिया था। तो उस केस में क्या हो जाता है कि ये चीज़ अभी जो तमिल्स हैं अभी भी इस चीज़ को हाईलाइट करते रहते हैं। अच्छा, एक चीज़ मैंने आपको बताई थी 2009 या मुझे एग्जैक्टली टाइम पता नहीं है, जब हमारे प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह जी थे तो वो चोगम की एक मीटिंग में, चोगम मतलब हो गया कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस की मीटिंग हो रही थी एक कोलंबो में, उसको अटेंड करने के लिए जा रहे थे। बट आपको पता है उनकी गवर्नमेंट कैसी थी, कोalition यूपीए सेकंड चल रहा था, और कोalition गवर्नमेंट होने की वजह से उनको सपोर्ट दिया जा रहा था तमिलनाडु की पॉलिटिकल पार्टीज़ के द्वारा। तो उन्होंने ये कह दिया, बोला कि अगर मनमोहन सिंह जी श्रीलंका जाते हैं जहाँ पर तमिल माइनॉरिटीज़ पे वहाँ पे बहुत एट्रोसिटीज़ होती है, अगर वहाँ पर कोई मीटिंग अटेंड करते हैं तो हम उनको सपोर्ट नहीं देंगे, ऐसे करके यूपीए गवर्नमेंट पड़ जाए मतलब गिर जाएगी और मनमोहन सिंह जी की प्राइम मिनिस्टरशिप ख़त्म हो जाएगी। तो इस केस में क्या होता है, वहाँ पर वहाँ की जो लोकल पॉलिटिक्स थी तमिलनाडु की, वो कहीं ना कहीं नेशनल पॉलिटिक्स पर भी हावी होती हुई दिखाई दे रही थी। एग्जैक्टली वही चीज़ आज आप देख सकते हो कि मुथैया मुरलीधरन जो कि तमिल माइनॉरिटी से ही बिलोंग करते थे और अपने टाइम के सुपरस्टार रहे हुए हैं, जो जिन्होंने टेस्ट मैचेस में भी बहुत गजब 800 विकेट लिए हैं, तो वनडे मैचेस में भी उन्होंने लगभग पाँच सौ चौंतीस तक लगभग विकेट्स लिए हैं। तो आप देख सकते हो कितने बड़े आइकन, और आप भी जानते होंगे उनको। तो उन्होंने उनके ऊपर एक मूवी जब बन रही थी तो जो एक्टर थे उनके ऊपर प्रेशर बनाया गया तमिल नेशनलिस्ट के द्वारा कि भाई आप मूवी क्यों बना रहे हो जब वो तमिल माइनॉरिटी के लिए स्टैंड ही नहीं करते हैं वहाँ श्रीलंका में। रीज़न बीइंग क्योंकि मुथैया मुरलीधरन ने जो अभी आपको रूल कर रहे हैं गोटाबाया राजपक्षे, वहाँ के राष्ट्रपति कहाँ के, श्रीलंका के, उनको फेवर करते हुए दिखाई देते हैं। और 2009 में जब लिट्टे मूवमेंट खत्म हुआ था उस टाइम पे प्रेसिडेंट वहाँ के कौन थे, महिंदा राजपक्षे। तो कहने का मतलब राजपक्षे ब्रदर्स को मुरलीधरन कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हुए दिखाई देते हैं। और उस केस में आप देखो कि लिट्टे का वहाँ पे डिक्लाइन हो रहा था और उसमें वहाँ की गवर्नमेंट का बहुत बड़ा रोल था। तो तमिल नेशनलिस्ट इसको कहीं ना कहीं नरेट करते हुए जो मेन एक्टर हैं उन पर प्रेशर बना रहे हैं कि आप तमिल इश्यूज़ को जो डिफेंड ही नहीं कर सकता उसके रोल क्यों प्ले कर रहे हो। तो यहाँ पर राइटर एक ही चीज़ बोल रहे हैं कि भाई तमिल नेशनलिज्म को आप इस तरीके से मत लो। क्या प्रभाकरन की बात करोगे, प्रभाकरन जो जिन्होंने वायलेंस का यूज़ किया, जिन्होंने अपनी माइनॉरिटी के बेसिस पे आगे बढ़ने की कोशिश की माइनॉरिटी इश्यूज़ को लेकर के, और उसमें उन्होंने मतलब मार काट से भी पीछे नहीं हटे, उसको इतनी फ़ैन फॉलोइंग नहीं थी जितनी मुथैया मुरलीधरन की फ़ैन फॉलोइंग है, इवन इंडिया में भी, इवन तमिलनाडु में भी। तो आप तो इस तरीके से आप नेशनलिज्म को गलत तरीके से यूज़ मत करो, एटलीस्ट पॉलिटिक्स के हत्ते तो मत चढ़ने दो। अच्छा, फिर बात आती है, बोला आईपीएल में जब चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से मुथैया मुरलीधरन खेल रहे थे तो उस टाइम पर आप कहाँ गए थे? उस टाइम पर तो आप मुथैया मुरलीधरन बहुत खुश हुए थे कि वाकई में मैं बहुत खुश हूँ कि तमिलनाडु के लिए मैं खेल रहा हूँ, तमिल लोगों के लिए। तो वहाँ पर भी तो आपने फ़ैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा बढ़ी थी। रही सही में यहाँ पे ये बताते हैं, एक जो कौन, कौन, मतलब एक जो इशू यहाँ पे नेशनलिस्ट उठाते हैं, तमिल नेशनलिस्ट, कि भाई 2009 में मुथैया मुरलीधरन अपने आप का मतलब पूरी ज़िंदगी का, अपनी लाइफ का, पूरे करियर का, बोलो 2009 मेरा सबसे शानदार टाइम था। बोलो 2009 में तो हमारा लिट्टे कोलैप्स कर गया था, आप कैसे अपना वो साल अच्छा मना सकते हो? भाई वो तो इंडिविजुअल पर्सपेक्टिव है भाई, उनका 2009 में अच्छे विकेट्स लेना, अच्छे माइलस्टोन अचीव करना, वो सारी चीज़ें उन्होंने गेन की थी, तो वो तो इस चीज़ को ऐसे कंसिडर करेंगे ही ना। तो इस तरीके से राइटर जो है बार बार बोल रहे हैं कि पॉलिटिक्स को ज़्यादा हावी नहीं होने देना चाहिए इस तरीके के इश्यूज़ में, जहाँ पे अगर तमिलनाडु के नेशनलिस्ट और श्रीलंका के जो गवर्नमेंट है उनके बीच में अगर एक अच्छी हार्मनी स्टैब्लिश हो जाती है तो कोलंबो और दिल्ली के रिलेशन और स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं। और इसमें अब मैं थोड़ी सी एक डायमेंशन ऐड करूंगा, जहां पर कोलंबो में चाइना जैसे कंट्रीज़ की डोमिनेंस बन रही है, वहां पर आप देख सकते हो कि दिल्ली को भी एक रोल प्ले करने को अच्छा मौका मिल सकता है अगर ये हार्मनी आ जाए तो। बट वही बात है, लोकल पॉलिटिक्स कब ख़त्म होगी पता नहीं। तो इस तरीके से आइडिया पेज का तो समरी हमने ले लिया। अब देख लेते हैं वो जो दो आर्टिकल जो कि अपने एडिटोरियल पेज पे हैं। फर्स्ट आर्टिकल है लास्ट चाइल्ड मैटर्स। वैसे तो ऑलरेडी अपन डिस्कस बहुत कुछ कर, कर चुके हैं, बट आपको आइडिया होना चाहिए, वो चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है बट पता तो होना ही चाहिए एटलीस्ट। चलिए देखते हैं इसमें क्या है। लास्ट चाइल्ड मैटर्स, देखो जैसे ही लॉकडाउन लगा, शटडाउन हो गई स्कूल्स पूरी की पूरी, और थ्रू आउट इंडिया एक आप देख सकते हो स्कूलिंग पैटर्न में एक डीपर इनइक्वालिटी देखी गई, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ the children जो थे स्कूल स्टूडेंट्स, उनके पास में इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी नहीं थी, तो और ज़्यादा वो डिस्ट्रेस में आ गए। इससे रिलेटेड आर्टिकल्स बहुत देखे हैं, उनको मैं थोड़ा सा उनसे पिक करूँगा कि चाइल्ड मैरिज ज़्यादा होना, चाइल्ड मैरिज के लिए प्रेशर बनना, लड़कियों के साथ ज़्यादा एट्रोसिटीज़ होना। आपको पता है हमारे सोसाइटी में लड़कियों को सबसे कम आंकते हैं। अब तो चलो ठीक है, जहाँ जहाँ पर एजुकेशन लेवल अच्छा हो गया वहाँ पर लड़कियों को लड़कों के इक्वलेंट ट्रीटमेंट मिलता है, बट फिर भी जिन रीजन्स में अभी भी बैकवर्डनेस है वहाँ पर लड़कियाँ बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हैं। तीसरा आप देखो कि उनकी एजुकेशन प्रॉपर नहीं होती तो, और उनको एक बहाना भी नहीं मिलता कि हम चाइल्ड लेबर नहीं करना चाहते, हम पढ़ना चाहते हैं, स्कूल है। तो वहाँ पर अगर गरीबी बढ़ रही है इस लॉकडाउन के टाइम पे, पेंडेमिक के टाइम पे, तो उस केस में क्या हो जाता है, वहाँ पर उनके घर वालों के पास में पैसे भी नहीं होते, तो अपने बच्चों को फिर काम करने के लिए लगा देते हैं। मतलब चाइल्ड लेबर आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो ये सारा का सारा रेपरकशन है केवल और केवल एक का कि पेंडेमिक आया, लॉकडाउन अप्लाई हुआ और उन बच्चों के पास में एजुकेशन एक्सेसिबिलिटी प्रॉपर नहीं थी। इस वजह से देख सकते हो कितनी प्रॉब्लम्स बढ़ चुकी हैं। तो आप देख सकते हो ये अपने आप में हार्मफुल सिचुएशन निकल के आई है। और इस न्यूज़पेपर के अपने Discussion ऑलरेडी बहुत से देखे जिनका मैंने आपको समरी भी दिया है थोड़ा। तो इसी तरीके से जो असर की अभी रिपोर्ट आई है, असर का मतलब होता है annual status of education report. इसमें ये बताया कि 2020 में अभी तक हमने लगभग 60,000 और स्टूडेंट्स, अलग-अलग स्टूडेंट्स को कॉल किया और पता किया कि भाई आपकी एजुकेशन कैसी चली। तो पता पड़ा कि केवल 11% ऐसे स्टूडेंट्स थे जिनको लाइव ऑनलाइन क्लासेस की एक्सेसिबिलिटी थी। अब देख लो 89% डेप्रिवेशन, कितना ग्रेव सिचुएशन आ रही है। इसी तरीके से डिजिटल इनइक्वालिटी का जो बर्डन है ना वो लगातार बढ़ता जा रहा है और चिल्ड्रन पे तो पर्टिकुलर, मतलब बच्चों पे तो बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है। इस डेटा के हिसाब से हम समझ सकते हैं लगभग 24.3% चिल्ड्रन ऐसे हैं जिन लोगों को कोई लर्निंग मटेरियल ही नहीं मिल रहा। 11% को तो क्या मिल रहा था, ऑनलाइन लाइव क्लासेस। बाकी दूसरे जो बच्चे हैं उनको सीखने के लिए बुक्स हो गई, बुक्स भी चलो छोड़ो, जैसे व्हाट्सएप के थ्रू कोई कम्युनिकेशन हो रहा है कहीं स्कूल में, तो उन लोगों को जो फ़ोटो खींच करके या पीडीएफ फाइल अगर शेयर करनी होती थी तो उसके लिए उनके माता-पिता के पास में फैसिलिटी नहीं थी या उनको वो एक्सेसिबिलिटी नहीं इंश्योर हो पाई क्योंकि इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी नहीं थी। तो ये बात तो देखो रिपीटेडली आती रही है कि हमारे यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर में इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी को हमें और अच्छा बनाने की ज़रूरत है। तो ये सर्वे है, बार बार एक ही चीज़ को दिखा रहा है कि किस तरीके से हमारे यहाँ पर एजुकेशन सिस्टम में एक इनइक्वालिटी है, हैव्स और हैव्स नॉट्स, जो कार्ल मार्क्स का कॉन्सेप्ट है ना, वो यहाँ पर भी इस, ऐसे कैसे अप्लाई हो रहा है। तो आप देख सकते हो कि 75% जो इंटरेक्शन जो था ना बच्चों के साथ में वो व्हाट्सएप के थ्रू था, बट उनके पास में वही फैसिलिटी नहीं थी। दूसरी तरफ हम देखें पेरेंट्स की तरफ से रोल देखें, जिन पेरेंट्स की एजुकेशन अच्छी खासी थी ना, टेंथ क्लास तक भी एजुकेशन थी, उन लोगों को तो कहीं ना कहीं अच्छी से फैसिलिटेट कर दिया गया, बट टेंथ क्लास से जिनकी पेरेंट्स की एजुकेशन कम थी ना, उन लोगों को या उनके बच्चों को एजुकेशन इतनी अच्छे से नहीं इंश्योर हो पाई। यहाँ पर आर्टिकल में ये बताया जा रहा है कि एक आप देखोगे इंग्लिश मीडियम एजुकेशन की जहाँ जिन जिन बच्चों को मिलती है उनके तो यहाँ पे तो देखो स्मार्टफोन की एक्सेसिबिलिटी ठीक ठाक थी, बट दूसरी तरफ आप देखो तो वहाँ पर आपको ओल्ड एज जो हायरार्की देखी देखने को मिलती है कि जहाँ पर जो अच्छी स्कूल्स हैं, अच्छी स्कूल में पढ़ने का वाले बच्चे हो गए, जो इंग्लिश मीडियम स्कूल में बच्चे बच्चे पढ़ते हैं, तो उनके पास में तो एक्सेसिबिलिटी थी एजुकेशन मटेरियल की और सारी जो चीज़ों की ज़रूरत थी उनको, बट दूसरे सेक्टर में जिन लोगों के पास में जो गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़ते हैं, जो बच्चे गरीब परिवारों से बिलोंग करते हैं, उनके पास में एक्सेसिबिलिटी नहीं थी।
सही सही में पेरेंट्स ने, जिन लोगों के पास में स्मार्टफोन नहीं था उन लोगों ने स्मार्टफोन भी परचेज कर लिया क्योंकि भाई बच्चों को पढ़ाना था। लगभग 11% ऐसे पेरेंट्स थे जो इस रिपोर्ट के अंडर में आए। तो इस तरीके से स्मार्टफोन्स का एक पेनिट्रेशन या एक्सेसिबिलिटी थी वो भी बढ़ी। पर आप देखोगे कि टेक्नोलॉजी जो है वो हर एक सोल्यूशन नहीं हो सकती। एक क्लास में जो प्रॉपर इंटरेक्शन होता है, प्रॉपर एक बिहेवियर अंडरस्टैंडिंग होती है उसके लिए। तो कहने का मतलब इस अनफोर्सिन क्राइसिस को हम केवल टेक्नोलॉजी बेसिस सॉर्ट आउट करें, this is not the solution. रही सही में हम देखें प्राइवेट और पब्लिक स्कूल के सिनेरियो में, तो आप देखोगे कि प्राइवेट स्कूल के बच्चों को तो कहीं ना कहीं एक्सेसिबिलिटी मिल रही है, जबकि गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे जो हैं वो अभी भी बहुत दूर हैं इन सारे चीज़ों की फ़ायदा उठाने से। तो कहने का मतलब हमारे सोसाइटी में जो इनहेरिटेड डिसएडवांटेज्ड ग्रुप हैं वो अभी भी कहीं ना कहीं वल्नरेबल बने हुए हैं। पेरेंट्स की एजुकेशन मैंने ये बताया आपको अभी कि 10वीं तक है तो वो तो देखो कहीं ना कहीं बेटर एक्सेसिबिलिटी दे पाए अपने बच्चों को लर्निंग में, जबकि जिन पेरेंट्स की एजुकेशन कम है तो वो कहीं ना कहीं अपने बच्चों को एजुकेशन अच्छी नहीं दिला पाए इस लॉकडाउन के टाइम पे। Up to the mark at least, पूरा तो नहीं हो सकता बट जितना औरों ने किया, जितना और बच्चों ने किया उतना तो होना ही चाहिए ना, उस बात को पॉइंट आउट करना चाह रहे हैं। तो रिपोर्ट जो है एक क्राइसिस को मैप करती हुई दिखाई दे रही है और पॉसिबिलिटीज़ के बारे में भी कहीं ना कहीं इंडिकेशन भी दे रही है। जैसे कि प्राइवेट स्कूल्स हैं उनको तो देखो रीथिंक करना चाहिए कि किस तरीके से ऑनलाइन ओनली मॉडल पे काम किया जा सकता है। नंबर 2, गवर्नमेंट स्कूल्स को जो है इस अपॉर्चुनिटी को हार्नेस करना चाहिए और अपनी टीचिंग क्वालिटी को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। और दूसरा जो एनरोलमेंट है उसको मेंटेन रखना और इंक्रीज करने की ज़रूरत है। That means number of students should be retained in government schools, क्योंकि अल्टीमेटली वेलफेयर का काम तो गवर्नमेंट स्कूल्स ही करती हैं। प्राइवेट स्कूल्स तो खोली किस लिए गई हैं जी? बेनिफिट के लिए, वो तो प्रॉफिट के लिए बैठे हैं वहाँ पे ज़्यादातर। इसी तरीके से आप देखोगे कि गवर्नमेंट जो है वो आगे अपना एक कदम बढ़ा सकती है। जैसे कर्नाटका और केरल की गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा काम किया लॉकडाउन के टाइम पे, तो इस तरीके से जो सदर्न स्टेट ने जो अपना काम किया, एक प्रोएक्टिव अप्रोच जो अपनाई कि पब्लिक स्कूल सिस्टम में जो कमियां थी उन कमियों को हटाया और मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की, तो वो ही चीज़ हम कर सकते हैं अलग-अलग रीजन्स में। दिल्ली की बात करें तो आप गवर्नमेंट जब से आई है तो आपको पता है, देखो वहाँ पर ये गुड पॉलिटिक्स निकल के आई है कि गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे जो हैं वो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। मेरिट लिस्ट में आप देखोगे तो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे ज़्यादा परफॉर्म कर पा रहे हैं as compare to private schools. और रही सही में प्राइवेट स्कूल की फ़ीस पे भी बहुत लगाम लगाई है आप गवर्नमेंट ने, तो वही चीज़ आ जाती है घूम के कि भाई हम कैसे भी करके इनइक्वालिटीज़ को मिनिमाइज़ करें, लॉसेज ऑफ लर्निंग को भी मिनिमाइज़ हमें करने की ज़रूरत है। अगर ये मिनिमाइज़ हो जाता है देखो इमोशनल टर्मोइल भी नहीं होगा, बच्चे एक कहते हैं ना कि फीलिंग के बेसिस पे भी ज़्यादा अपने आप को ठगा हुआ महसूस नहीं करेंगे। नहीं, आज अगर क्लासरूम आप खोलोगे तो जिनके माता पिताओं के पास में स्मार्टफोन एक्सेसिबिलिटी थी उनको तो आप देखोगे कि वो अच्छे से समझ भी रहे हैं और अपने आप को कहीं ना कहीं एक फ्रीक्वेंसी मैच कर पा रहे हैं टीचर से, और दूसरी तरफ जिनके पास में एजुकेशन फैसिलिटीज़ नहीं थी ये वो कहीं ना कहीं अपने आप को पीछे पाएंगे। और फिर आप देखो यही बोर्ड एग्ज़ाम में आप अप्लाई कर दो, वो बच्चे बेचारे अब एग्ज़ाम देंगे बोर्ड एग्ज़ाम, तो जिन लोगों ने अभी तक पढ़ाई नहीं की इसका मतलब तो उनके साथ में तो धोखा हो गया। और फिर बाद में आप दिल्ली यूनिवर्सिटी जैसी इन यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए 100% कट ऑफ रखोगे तो ये कहाँ तक इक्वालिटी आप प्रमोट कर रहे हो, कहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ पे आप चल रहे हो। तो कहने का मतलब इन पे काम करने की ज़रूरत है, इनको हमें टैकल करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है ट्रस्ट इन डेटा। देखो बहुत सारे ऐसे ओकेजन्स आए हैं जब इस पेंडेमिक के बारे में बहुत डेटा रिलीज हुआ है, एपिडेमियोलॉजिस्ट जो हैं उन्होंने बहुत सारे कंसर्न्स भी रेज़ किए हैं, पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स और एकेडमिशियंस ने भी लगातार कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड डेटा के ऊपर क्वेश्चन उठाए हैं। तो देखो डेटा अगर ढंग से होगा तभी तो पॉलिसी फॉर्मुलेशन अच्छी होगी। जब हमें पता है कि एक लाख केस पर डे आ रहे हैं तो उसी के हिसाब से पब्लिक हेल्थ फैसिलिटी भी इंश्योर की जाएगी। जब आप डेटा को ही thirty four thousand, thirty thousand ये दिखा करके करोगे तो क्या आप एक लाख एक्चुअल में जो डेटा है उनके लिए क्या वाकई में जो ट्रीटमेंट है वो अवेल करा सकते हो? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है। देखो जब हम पब्लिक हेल्थ चैलेंजेस की बात करें तो और भी बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं। जैसे कि आपको बता दें वेस्ट बंगाल और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में एक डिबेट सी चल पड़ी थी, मतलब तू तू मैं मैं शुरू हो गई थी जब डेथ काउंट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। इसी तरीके से आप देखोगे हमारी जो नेशनल कैपिटल रीजन के हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पर भी दिल्ली गवर्नमेंट का जो वर्क था वो भी बहुत बुरे तरीके से मतलब झकझोर दिया गया था जब केसेस लगातार स्पीड से बढ़ रहे थे। ऐसे ही आप देखोगे महाराष्ट्र जो कि worst affected Covid nineteen state है, तो आप देखोगे कि वहाँ पर जो डेटा रिलीज़ किया जाता है वहाँ की गवर्नमेंट के द्वारा, तो उसको डेटा को अगर आईसीएमआर के डेटा से मैच किया गया तो वो मैचिंग नहीं दिखाई दे रही है। तो कहने का मतलब ये है कि डेटा डिस्पैरिटीज़ लगातार देखी जा रही है, ग्लिचेज आ रहे हैं। और सितंबर के मंथ में आप देखोगे तो उसके बाद में हम देख रहे हैं कि डेटा लगातार कहीं ना कहीं डिक्लाइनिंग ट्रेंड दिखा रहा है। तो उस पर अभी जो ये प्रीवियस एक्सपीरियंसेस हैं इनके बेसिस पे क्वेश्चन भी उठाए जा रहे हैं कि भाई वाकई में हमारे यहाँ पर जो केसेस हैं उनके नंबर्स डिक्रीज़ कर रहे हैं या फिर ये केवल फेक डेटा है। तो कहने का मतलब यही आ जाता है कि देखो गवर्नमेंट केवल बेटर स्कोर कार्ड दिखाने के लिए कहीं डेटा गलत ना दिखा दे, इसका तो देखो आप प्रॉपर करेक्टिव एक्शंस लेने से हमें कहीं ना कहीं दूर ले जाया जाएगा, जो कि वाकई में रिक्वायर्ड है कि कैसे कोविड नाइन्टीन को टैकल करें।
थर्सडे की बात करें तो यूनियन मिनिस्ट्री ने इन्फॉर्म किया कि लगभग 11 लाख टेस्ट्स पर डे कंडक्ट किए जा रहे हैं पिछले छः हफ्तों की बात की जाए तो। तो मिनिस्ट्री के अकॉर्डिंग हम देखें तो अभी कंट्री में लगभग लगभग रिसोर्सेज भी उसके हिसाब से अवेल होने चाहिए और इंक्रीज होते होते 15 लाख डेली टेस्टेज होने चाहिए। ठीक है, छः हफ्ते पहले अगर 11 लाख थे तो 15 लाख तक बढ़ जाने चाहिए थे अभी तक। तो एक्सपेंशन के बेसिस पे हम देखें तो कोरोना वायरस केसेस का जो आ, मतलब एक तरफ तो टेस्ट इंक्रीज हो रहे हैं और दूसरी तरफ कोरोना वायरस के केसेस कम आ रहे हैं। तो ये चीज़ जो है वो हल्की सी प्रीवियस एक्सपीरियंसेस के बेसिस पे देखें तो डाउटफुल आ जाती है। रही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने ये कहा है कि भाई फेस्टिव सीजन आ रहा है तो इसमें हमें रिस्क नहीं लेनी है, हमें सिचुएशन को इम्प्रूव करना है, ना कि डिटेरियोरेट करना है। तो ये तो सिग्नल कहीं ना कहीं ये आ रहा है कि हमारे कहीं ना कहीं केसेस जो हैं वो भी अभी तक बढ़ रहे हैं। तो ये जो काउंट है that is very crucial और इसको हमें यूज़ करना होता है कंटेनमेंट स्ट्रेटजीज बनाने के लिए कि कैसे भी करके हॉटस्पॉट हो गए या फिर जहाँ पर भी मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है तो स्टेट्स वहाँ पे रेडी रहे टैकल करने के लिए। दूसरी तरफ हम देखें तो कुछ डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑफिशियल्स जो है ना वो कहीं ना कहीं प्रेशर बना रहे हैं कि भाई कैसे भी करके अथॉरिटीज़ को कि भाई अब आके अपने को टेस्टिंग ज़्यादा नहीं करवानी। अब टेस्टिंग ज़्यादा नहीं करवाओगे तो डेटा कम आएगा, डेटा कम आएगा तो उन पर रिस्पॉन्सिबिलिटी, उनकी परेशानियां कम हो जाएगी। तो ये तो बहुत ही ज़्यादा गलत हो जाएगा कि वाकई में जहाँ पे हमें एक एक्यूरेसी की ज़रूरत है डेटा में तो वहाँ पर इस तरीके की रेकलेसनेस दिखाई दे रही है, तो वो चीज़ ठीक नहीं है। लापरवाही तो बिल्कुल भी नहीं चलेगी, क्योंकि कोरोना वायरस को जितना अभी तक समझा है ना इस कोविड नाइन्टीन को, उसमें ये चीज़ समझ में आती है कि ये बिल्कुल भी जाने वाली बीमारी नहीं है। इसमें तो हमें वही बात है कि prevention is better than cure. Cure अभी तक है नहीं, वैक्सीन आपके पास में है नहीं, मेडिसिन कोई ढंग से काम कर नहीं रही है। W H O repeatedly report declare करते रहते हैं कि भाई आपकी जो हाइड्रोक्लोरोक्वीन है, रेमडेसिविर है या अलग-अलग जितने भी जो ट्रीटमेंट दिए जा रहे हैं वो इतने इफ़ेक्टिव नहीं हैं अभी तक भी, या फिर प्लाज्मा थेरेपी जो दी जा रही है पेशेंट्स को वो भी इतने इफ़ेक्टिव नहीं है। तो पॉइंट यहाँ पे यही आ जाता है कि देखो यूरोप में एक और फिर से सेकंड वेव आ गई है, केसेस के सर्ज ज़बरदस्त देखे गए हैं वहाँ पर। तो आप देख सकते हो कि एडवर्सिटी लगातार बनी हुई है। तो पॉइंट यही निकल के आता है कि 10 महीने पहले हमें जितना पता था ना कोविड नाइन्टीन से नाइन्टीन के बारे में, उससे तो ज़्यादा आज हम जानते हैं। तो क्यों ना उस डेटा को प्रॉपरली एक उसकी डॉक्टरिंग की जाए, क्यों ना एक सच सही पिक्चर रिप्रेजेंट की जाए, जिससे कि कंट्री में हमारा जो टारगेट है ना कि कैसे भी करके इस बीमारी को एलिमिनेट करें, उसके लिए हम प्रॉपर सर्विस दे पाएँ लोगों को, उसके लिए काम किया जा सके। नहीं तो झूठी रिपोर्ट्स पे तो क्या होगा, डिससर्विस कर रहे हो आप कम्युनिटी के लिए, प्रॉपर काम नहीं कर रहे हो। ठीक है, और इसी तरीके से ये Discussion यहीं ख़त्म होता है। Thank you.